एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Current English Translation के Exercise 131 के सॉल्यूशन को लेकर के, जिसमें ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। और ये जो एक्सरसाइज है ये रिलेटेड है simple past tense पर, या जिसे हम दूसरे नाम जो है वो पास्ट इंडिफिनिट भी कहते हैं, तो उसी का है ये, जिसकी नॉर्मल में पहचान होती है, है ना, ता था ती थी, है ना, ता था ती थी ते थे ईटीसी, है ना, अथवा या इसके अलावा नॉर्मल रूप से या ये या ई। इसको दूसरी भाषा में भी लिखेंगे तो आ भी लिख सकते हैं, गया, है ना, आया, गए, आए, तो ये वाला ए भी हो सकता है। इसी प्रकार गई तो ये वाला ई छोटी या बड़ी हो सकती है। तो ये अफर्मेटिव की पहचान है। तो पहचान तो वही रहेगा, जैसे या ये आ आपने देखा है ना, तो ये सब है। लेकिन ये डब्ल्यू एच है, यानी क्या, क्यों, कब, कैसे वाला है। तो उसको बनाने के लिए आपको क्या करना है, ये जो डब्ल्यू एच वर्ड है यानी क्या, कब, कैसे, उस वर्ड को पहले रखेंगे, उसके बाद हम लोग डिड को रखेंगे, है ना, इसमें सब में डिड लगेगा सिंपल पास्ट में। उसके बाद हम लोग आई, यू, ये सब जो सब्जेक्ट है वो रखेंगे, फिर हम लोग वर्ब के फर्स्ट रूप को, जब डिड लग गया गो, कम, रीड, राइट, उसको लगाएंगे, और इसके अलावा कुछ आ जाए तो वो हम बाद में ऐड कर देंगे, ठीक है। तो आगे बढ़े, अब इसको एक्सप्लेन करें, चूँकि एक्सप्लेनेशन वीडियो है। उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अभी आपको ऊपर आई बटन में एक्सरसाइज 130 का लिंक नज़र आ रहा होगा, तो उसे आप क्लिक करके देख सकते हैं। और इससे एक बात और भी है कि 1 से लेकर 130 तक के ऑल वीडियोज़ जो है वो बन चुके हैं। ये दो Playlist में होंगे, एक में 1 से लेकर 100 तक और दूसरे में 101 से लेकर लास्ट तक आपको मिल जाएगा। वो Playlist जो है वो आप नीचे भी डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और ऊपर भी आपको दोनों Playlist मिल जाएगा। और इसके अलावा आप चेक जरूर कर लें डिस्क्रिप्शन में ग्रामर टॉपिक्स इन इंग्लिश के नाम से ऊपर आई बटन में भी एक Playlist मिलेगा, जिसमें जो है वो टेंस का 4-5 वीडियो में मैंने पूरा जीरो से लेकर एडवांस लेवल तक बना दिया है, बता दिया एक्सप्लेनेशन। ये तो सॉल्यूशन वीडियो, इसमें मेनली मैं आंसर को बताऊंगा। तो पहला है, मैंने क्या किया, what did I do. तुम कब गए, वही कब का when they दिए, फिर did they दिए, सब्जेक्ट दे दिए और फिर verb one, when did you go. Ram कहाँ गया, तो कहाँ का वेयर होता है, तो वेयर did Ram गो। और सब में क्वेश्चन मार्क जरूर लगाएंगे, जब हिंदी में क्वेश्चन मार्क होता है तो इंग्लिश में भी लगना ही लगना है। बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि नहीं नहीं ये कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात होती है। फुल स्टॉप, क्वेश्चन मार्क ये सब देना जो है बहुत ज़रूरी है, नहीं तो लोग जो है वो समझेंगे, अ, मतलब जो एग्जामिनर है वो कहते हैं अरे इसको बेसिक नॉलेज भी नहीं है। अगला है, हम लोगों ने क्या देखा, what did we सी।
सीता ने क्या खाया? What did Sita eat. अब ने का कोई अंग्रेजी नहीं होता है, ऑलरेडी वो अपने आप सीता से ही हो जाता है, मतलब कोई भी नाम से। या आपने कब काम किया? When did you work. वैसे यह भी हो सकता है कि when did you do work, है ना, लेकिन केवल वर्क माने भी काम करना होता है, तो डू लगाना जरूरी नहीं है। यह काम वह काम रहे तब लगाएंगे। राम ने श्याम को कब देखा? तो वेन, फिर डिड, फिर सब्जेक्ट, फिर भर, वेन पीटा है तो when did Ram beat. और मैंने कहा था उसके अलावा जो बच जाए तो वो श्याम बच गया तो श्याम रख देंगे। अगला है सीता स्कूल क्यों नहीं गई थी? अब गई थी का हैड गॉन करके भी बन सकता था, क्योंकि या था ये थी रहे तो, लेकिन उसका प्रयोग तब करना चाहिए जब ऑलरेडी एवर नेवर वगैरह हो तो। Why did Sita not go to school. तुमने पत्र कहाँ भेजा? Where did you send the letter. यहाँ ए लेटर नहीं हो सकता है, द ही हो, कोई खास लेटर की मैं बात कर रहा हूँ, वो तुमने कहाँ भेजा। आप लोग कब आए? When did you come. लड़कों ने क्या किया? What did the boys, लड़कों कोई खास लड़के ही की बात होगी इसलिए द लगेगा। What did the boys do. मैंने क्या चाहा? What did I want. उसने क्या करना चाहा? What did he, एक मिस्टेक हो गया है इसमें, वांट टू, इसको ऊपर करके मैं बता देता हूँ, ये मिस्टेक हो गया है। यहाँ पर रहेगा उसने क्या करना चाहा, तो what did he want to do होगा, है ना, टू do. तो इसको ध्यान में रखेंगे हम लोग, स्क्रीनशॉट मैं भी ले लेता हूँ, इसका करेक्शन करवा दूंगा। अगला है सीता ने क्यों श्याम की मदद की? Why did Sita help Shyam. उसने मुझे क्या लाने के लिए कहा? What did he say to me to bring. वैसे यह भी हो सकता है टू ब्रिंग टू मी भी हो सकता है। सीता ने क्यों पुस्तक चुराने की कोशिश की? Why did Sita Geeta sorry try to steal the book. Steal means चुराना, ये वाला। उसने वहाँ क्यों नहीं जाना चाहा? Why did he, वैसे शी भी हो सकता है, not want to go there. आपने कब काम करने की कोशिश की? When did you try to work, या ट्राई टू do work भी हो सकता है, लेकिन बेहतर यही रहता है काम करना, वर्क मीन्स ऑलरेडी होता है। उन लोगों ने कैसे मैच जीता? How did they win the match. आगे बढ़ेंगे और अगला है आपने शादी क्यों नहीं की, है ना, तो क्या हो जाएगा? Why did you not marry. Sita कब और कहाँ गई? यहाँ दो दो है, कब और कहाँ, तो when and where लगा देंगे और तब डिड, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब, तो वे when and where did Sita go. सरकार ने हम लोगों को क्या दिया, तो क्या हो जाएगा? What did the government give us. Government में चूँकि सरकार कई होते हैं, आप कहेंगे सर कई, हाँ देश की एक सरकार तो एक ही होती है, लेकिन उसके अलावा राज्य सरकारें हो गई, स्थानीय सरकारें जो नगर पंचायत, नगर परिषद, नगर निगम या पंचायत होते हैं, वो भी, उसको भी सरकार ही कहते हैं। भाग्य ने कैसे तुम्हारा साथ नहीं दिया? How did luck not favour you. Book में दिया हुआ है साथ देना का यहाँ फेवर, लक वैसे फॉर्च्यून भी हो सकता है भाग्य का।
डेस्टिनी भी हो सकता है। आप क्या चाहते थे, व्हाट डिड यू वांट, चाहे तो आप बना सकते हैं व्हाट हैड यू वांटेड भी, लेकिन वो बेटर नहीं रहेगा। आपने ऐसा क्यों नहीं चाहा, why did you not want so. और अगला है आप आ, आपने यह बात कैसे जानी, how did you know this matter या हाउ डिड यू नो, सीधा इट लगा देंगे। उसने क्या खाना पसंद किया, what did he like to eat. Ram ने सीता को क्यों पसंद किया, why did Ram like Sita. आगे बढ़ेंगे और अगला है जो लास्ट है वह है प्राचार्य ने परीक्षा देने के लिए अनुमति क्यों नहीं दी, वाई डिड द प्रिंसिपल. हालांकि प्रिंसिपल को आप कैपिटल लेटर में लिखे तो बेटर रहेगा। मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, ये गड़बड़ हो, हो गई है। और पोस्ट कोई भी हो वो कैपिटल लेटर से ही लिखेंगे। तो why did the principal not allow to appear at the examination. तो फ्रेंड्स इस प्रकार से यहाँ पर समाप्त हो गया। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट करें, मैं रिप्लाई ज़रूर देता हूँ, थोड़ी देर से ही सही लेकिन रिप्लाई मैं ज़रूर करता हूँ। चैनल पे नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर ले और साथ में नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाले सभी वीडियोज़ आपको आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आने वाले वीडियो आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज़ आपको ढूंढने में आसानी हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करके बताएं हमारे वीडियोज़ कैसे लगते हैं। अपने नियर एंड डियर वंस को शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।